इजिप्संस के लिए एक डंग बिटल इतना महत तो रखता था कि प्रामिड की जातर देवारों पर बने हाईरोग्लिप्स में इसके चित्र मौझूद हैं। आपको ये जानकर हैराने होगी कि धरती पर डंग बिटली अकेला ऐसा जीव है जो मिलकीवे गैलेक्सी से आरही लाइट को फॉलो करते हुए अपने घर का रास्ता ढूंडता है। इजिप्सन्स इस बात को साड़े चार हजार साल पहले ही जानते थे। डंग बिटल के चहरे जैसे एक देवता खैपरे की वो पूझा करते थे और मानते थे। जैसे दो इंच लंबा डंग बिटल अपने संगर्स और महनत से रास्ते की हर रुकावट को पार करके गोबर के बनाए लड़ू को लुड़का कर अपने घर तक ट्रांस्पोर्ट करके छोड़ता है। ठीक ऐसे ही देवता खैपरे फैरो की आत्मा को सूरच के रास्ते से दूसरी दुनिया में ले जाएगा जहां उसकी आत्मा सुक और चैन से रह सकेगी।